मित्रो आसा करते हैं आप सब सकुसल होंगे आज एक ओस्दिय ट्री की बात करेंगे इसको आप देशी बबूल इंडियन गम ट्री या अकोसिया निलोठीका की नाम से जानते हैं यह माइमोसी कुलका है इसके विभिन्न प्लांट पार्ट इसकी जो पौड आप देख रहे हैं इसके अंदर बीज, इसके पत्र, इसकी छाल, विभिन्न पार्ट इसके औस्दिय गुन रखते हैं इसके अंदर विटामिन B1, B2, B3, विटामिन C, कैटेचिन, कुरसेटीन, लिक्योसाइनिटीन और इसके गौंद के अंदर गलेक्टोज, कैल्सियम और मेगनिशियम और इ विटिमिन्स, एसकोर्विक एसेड, आमाइनो एसेड पाय जाते हैं, यह बहुत सारे औस्दिय गुन रखता है, इसमें से कुछ इंपोटेंट हम आपके सामने रखेंगे, जैसे कि अस्थी भंग कई बार हट्टी तूट जाती है, और काटलेज फट जाता है, हीलिंग को ब मुख गंद के लिए, और मुख में अगर छाले हों, गम ब्लीडिंग की समश्या हो, तो उसके केस में हमें इसके पत्र चबा सकते हैं, 10-12 ml जूस इसका बना कर पी सकते हैं, अतिसार की समश्या हो, तो पत्तो के रस के साथ छाच पीना चाहिए, और अगर प्रवाहिका की सम समश्या हो, तो इसके कॉमल पत्र लेकर उसमें हमें इसका रस बना लेना चाहिए, और हरड का चून मिलाकर छाच के साथ सेवन करना चाहिए, टॉन्सिल की समश्या हो, तो इसके पत्र को लेकर, क्वात बनाकर हमें कुला करना चाहिए, और रक्त स्राव की समश्या हो, शरी इस के छाल का महीन चून बनाकर हमे लेप करना चाहिए। पित जकास की समस्या में हमें इस के गौंद को चूशना चाहिए। और इसके सुरस का सेवन करना चाहिए। जलोदर की समस्या हो तो इसके च्छाल के क्वाथ का सत्व घं सुरूप तयार कर लेना चाहिए घं सुरूप का मतलब होता है इसके डिकॉक्षन को कंसंट्रेट करके जब वो बहुत गाढ़ा हो जाता है तो इसकी हमें गोलियां बना लेने चाहिए जलोदर की समस्या पूरी तरह से दूर हो जाती है इसके अंदर एंथलमिंटिक प्रोपर्टि होती है हर प्रकार के वंज को सरीर से बहार निकाल देता है इसके साथ साथ यह है एंटि वाइरल पोटेंशल भी है, हैपेटाइटिस C और HIV जैसे घातक रोगों में भी यह इम्मिनिटी को बढ़ाने का कारे करती है, पस्वों में एक वाइरल डिसीज जो होती है, फूट अन माउथ डिसीज, उसके इसमें इसकी छाल का डिकोक्षन बना कर गुड के साथ पि होट सड़ने जैसी बीमारी हो जाती है, उसके इसमें भी यह विसेज फायदा करता है, कई बार केटल का जो गर्भास से है, वो बहार आ जाता है, मसल्स की वीकनेस के कारण प्रोलेप्स हो जाता है, तो उसके इसमें भी इसका हमें डिकोक्षन मिलाकर पस्वों को प्राना चाहिए, विसेज लाब करता है, फिर मिलेंगे एक नए औस दिये पोधे के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद,